दोस्तों, अगर आपके भी होते हैं बहुत सारे सेल्स इनवाइस और आप चाहते हैं बल्क में उनको टैली में इंपोर्ट करना एक से दो क्लिक में, जिससे कि आपका टाइम बचे, तो ये वीडियो खास आपके लिए है। तो वीडियो को पूरा देखिए, कहीं पे भी स्किप मत करिएगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है वीरेंद्र और आप देख रहे हैं Tally टेक्निक। दोस्तों, आज मैं बताने वाला हूं आपको ऐसे टूल के बारे में जिसकी मदद से आप excel से, चाहे आपके कितने भी इनवाइजेज हैं, आपके सौ इनवाइजेज हैं, आपके एक हज़ार इनवाइजेज हैं, आपके दस हज़ार इनवाइजेज हैं, आपके एक लाख इनवाइजेज हैं, जितने भी हैं उनको आप एक से दो क्लिक में टैली में इंपोर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, नॉर्मली क्या होता है कि अगर आपका कुछ इस तरह का रिक्वायरमेंट होता है कि आपके पास excel फॉर्मेट में आपके सेल्स इनवाइज आते हैं, जैसे ई कॉमर्स के हो गए या अदर किसी वेबसाइट के कुछ इनवाइजेज होते हैं या आपके आ, किसी सॉफ्टवेयर के इनवाइजेज होते हैं जिनको आपको टैली में इंपोर्ट करना होता है, उसके लिए आप जाते हैं अपने सर्विस प्रोवाइडर के पास, जो भी आपके टैली की सर्विस प्रोवाइड करते हैं, तो वो कस्टमाइज करके आपको टूल देते हैं। तो उसके नॉर्मली चार्ज लेते हैं आपसे कम से कम आठ से दस हज़ार रुपये। तो यहाँ पे मैं आपको देने वाला हूँ फ्री टूल, जिससे कि जिसकी मदद से आप excel से टैली में अपने इनवाइजेस, बल्क इनवाइजेस आप इंपोर्ट कर सकते हैं। इस तरह से आप इसको कॉन्फ़िगर करेंगे, किस तरह से आप इस excel सीट की जो कॉन्फ़िगरेशन है उसको करेंगे, कौन से फील्ड कहाँ पे किस तरह से कैप्चर होगी, वो सारा मैं आपको इस वीडियो में आपको डेमो बताने वाला हूँ। और लास्ट में आपको बताऊंगा कि कहाँ से और कैसे आप excel फॉर्मेट को और इस TCP file को डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिए, क्योंकि अगर आप इसको जंप करेंगे, कोई भी अगर कॉन्फ़िगरेशन आप मिस कर जाएंगे तो प्रॉब्लम ये होगा कि आपके TDL में एरर आ जाएगा कि ये चीज़ मिसिंग है या ये फील्ड कॉन्फ़िगर नहीं है, तो ये प्रॉपरली आप कॉन्फ़िगर नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ कि वीडियो को पूरा देखिए और स्किप मत करिए। स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार ही आपने विजिट किया है, तो आपने करना है चैनल सब्सक्राइब, ताकि आपको मिले हमारे इसी तरह के फ्री TDLs वीडियोस आपको मिले, आप उन TDLs का फ़ायदा उठा सकें। जो भी हम कस्टमाइज़ करते हैं, जो भी हम नई टेक्नोलॉजी लेके आते हैं, कोई नया अपडेट आता है वो भी हम आप तक पहुंचा सकें। उसके लिए आपने प्रेस करना है बेल आइकन, जिससे जिससे कि आपके पास उन वीडियोस की नोटिफिकेशन आती रहे। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियोज अच्छी लगती हैं तो वीडियोस को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। उससे क्या होता है कि हमें पता लगता है कि आपको हमारी वीडियोज़ अच्छी लगती हैं, तो हम आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियोज़ लेके आएंगे। अगर आपके फ्रेंड सर्कल में भी आ, कुछ इस तरह के आपके फ्रेंड होते हैं जिनको ये टैली की नॉलेज या टैली से रिलेटेड नॉलेज चाहिए, तो उन तक भी आप हमारी वीडियोज़ को शेयर करिए ताकि उन तक भी ये नॉलेज पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों इसके लिए आपको रिक्वायर्ड होंगी ये दोनों फाइल, जो कि एक TCP file है और एक excel फाइल है। तो TCP file जो है वो आपके टैली के साथ अटैच होगी। आप मीन्स कि आप इसको टैली में ऐड करेंगे तो वो कैसे ऐड करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ, और ये फाइल आपको कैसे मिलेंगी तो उसके लिए मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊँगा। तो पहले हम समझ लेते हैं कि इसकी कॉन्फ़िगरेशन कैसे करेंगे और कैसे इसको इम्पोर्ट करेंगे। तो जहाँ पर भी आप ये फाइल रखेंगे तो आपने इसकी डायरेक्टरी को कॉपी कर देना है। तो उसके उसका नॉर्मल तरीका है, आप ऊपर डायरेक्टरी पे क्लिक करेंगे जिस भी फोल्डर में आपने इसको रखा है। ध्यान रखिए ऐसे फोल्डर में आप इसको रखिए कि जहां पे आप, जहां से आप इसको डिलीट ना करें, जहां से इस चीज़ की पॉसिबिलिटी ना हो कि ये डिलीट हो। या आप इसको टैली के फोल्डर में भी पेस्ट कर सकते हैं और वहीं से ही आप इसकी डायरेक्टरी दे सकते हैं। तो मेरा ये बाहर किसी, मेरे डेस्कटॉप में ये फोल्डर बना हुआ है तो वहाँ से मैं इसकी डायरेक्टरी दे रहा हूँ। आपने स्लैश प्रेस करना है। स्लैश प्रेस करने के बाद देखिए ये TCP का नाम आ गया। तो TCP जैसे आप इसको चूज़ करेंगे तो ये देखिए ये पूरा नाम आ गया। तो यहाँ पे आपने ये डायरेक्टरी को कॉपी कर देना है। तो जैसे यहाँ पे आ रहा है C colon slash admin dash P C desktop में टैली डाटा के नाम से फोल्डर बना है और उसके अंदर ये TCP file है। तो मैं इसको पूरा कॉपी कर देता हूँ। पूरा कॉपी करने के बाद मैं टैली में जाऊँगा। टैली में गेटवे ऑफ टैली में मैं यहाँ पे F12 पे जाऊँगा। F12 पे जाने के बाद मैं जाऊँगा प्रोडक्ट एंड फीचर्स में, और प्रोडक्ट एंड फीचर्स के बाद यहाँ पे राइट हैंड साइड पे आपके पास एक ऑप्शन है manage TDL, manage local TDL, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है load TDL file on startup, इसको यस रखेंगे और यहाँ पे उस डायरेक्टरी को, उस पाथ को आप पेस्ट कर देंगे। तो पेस्ट करने के बाद आप इसको सेव करिए। सेव करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे गेटवे ऑफ टैली में तो ये नीचे आपको जो आपका टैली का रिलीज है उसके नीचे T D Ls one of one loaded दिखा रहा है। तो इसका मतलब ये जो एड ऑन फाइल है, ये TDL file है आपके टैली के साथ ये अटैच हो चुकी है। और आपके पास आप देखेंगे यहाँ पे इंपोर्ट ऑफ डाटा में जाएंगे तो यहाँ पे सेल्स इंपोर्ट का जो ऑप्शन है ये आपके पास आ चुका होगा। तो अब इसको इंपोर्ट कैसे करेंगे, तो उसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ excel फाइल में। तो ये excel फाइल मैंने ओपन कर दी है। तो यहाँ पे आप देखेंगे सारी डिटेल्स यहाँ पे हैं। आपको एक नोट यहाँ पे मिलता है, sales import with multiple stock items in sales voucher, do not change the sheet name. जो भी सीट का नेम है उसको आप चेंज नहीं करेंगे। जो भी इस excel सीट में या excel फाइल में जो भी सीट का नाम रहेगा उसको आप चेंज नहीं करेंगे। तो उसके बाद यहाँ पे आ जाती हैं डिटेल्स, जो जो सेकंड नंबर में आ जाती आपकी डिटेल्स। तो इसको भी आप चेंज ना करें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि यहाँ पे हर चीज़ आपको प्रॉपर तरीके से दिखाई गई है, प्रॉपर तरीके से उसकी हेडिंग हो रखी है। तो यहाँ पे आप देखेंगे फर्स्ट कॉलम जो है तो वो आपका है सीरियल नंबर। तो जो आपकी इनवाइस इन, जो आपकी इनवाइस इंपोर्ट होगी तो वो आपके तीन नंबर से आप डिटेल डालना स्टार्ट करेंगे excel शीट के कॉलम में। तो जो फर्स्ट कॉलम है वो है आपका सीरियल नंबर। तो जो ये इस, जो excel शीट है ना, तो यहाँ पे मैंने जो डाटा रखा है, जो ये आइटम्स हैं, जो ये इनवाइस हैं, तो इसमें आप देखेंगे फर्स्ट वाला जो इनवाइस है उसमें आपकी एक ही आइटम है, सेकंड वाले इनवाइस में भी आपकी एक आइटम है, लेकिन थर्ड वाले इनवाइस में आपकी ये तीन आइटम है। तो यहाँ पे आप वन आइटम भी आप इंपोर्ट कर सकते हैं एक सेल्स इनवाइस में, और मल्टीपल स्टॉक आइटम भी आप इंपोर्ट कर सकते हैं सेल्स इनवाइस में, ठीक है। तो उसके लिए जो ये सेकंड वाला जो ऑप्शन है इनवाइस नंबर का, तो इसके लिए आपको एक सेटिंग टैली में करनी पड़ेगी। तो टैली में चलते हैं और देखते हैं क्या सेटिंग हमने करनी है। तो उसके लिए सबसे पहले जो आपका वाउचर टाइप रहेगा जिसमें आपने इंपोर्ट करना है जिस वाउचर टाइप में, तो उसको आपने मैनुअल रखना है उसकी वाउचर नंबरिंग को। तो यहाँ पर आप अकाउंट इन्फो में जाएंगे, वाउचर टाइप में जाएंगे, ऑल्टर में जाइए। तो यहाँ पर मैं इसको इम्पोर्ट करने वाला हूँ सेल्स वाउचर टाइप में। तो यहाँ पे आपने यह ध्यान रखना है जो आपका मेथड ऑफ वाउचर नंबरिंग है इसको आपने मैनुअल रखना है और प्रिवेंट डुप्लीकेट को आपने यस रखना है। तो यहाँ पे देखिए इस पे तभी करते जाएगा अगर आपके इनवाइजेस नहीं बने हुए हैं, कोई भी अगर ये वाउचर टाइप आपका ब्लैंक है, कोई भी इसमें इनवाइजेस आपने पंच नहीं कर रखे हैं। तो उसके लिए दूसरा तरीका मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपके पास ऑलरेडी सेल्स इनवाइज आपने बना रखे हैं लेकिन अब आपने इंपोर्ट करना है तो उसके लिए आप दूसरा वाउचर टाइप बनाइए, क्रिएट में जाइए और यहाँ पे न्यू कोई भी वाउचर टाइप बना दीजिए जिस नाम से भी आपने बनाना है। तो मैं बना देता हूँ जीएसटी सेल्स के नाम से और इसको आपने अंडर रखना है सेल्स, ठीक है। और यहाँ पे आप देखेंगे इसको अब मैं कर दूंगा मैनुअल और इसको कर दूंगा प्रिवेंट डुप्लीकेट को यस। ये तब आपने करना है अगर आपका जो सेल्स इनवाइज है उसमें जो सेल्स वाउचर टाइप है उसमें आपने ऑलरेडी ऑलरेडी आपने इनवाइजेस पंच कर रखे हैं और जो आपका ये method of voucher numbering automatic है या कुछ और है, आपने मैनुअल कर रखा है और उसमें आपका प्रिवेंट डुप्लीकेट यस नहीं है, तो उस केस में आप नया बनाएंगे। तो और अगर आपका ये आपके वाउचर टाइप की सेटिंग ऐसे ही है तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, फिर ये बिल्कुल ओके है। तो प्रिवेंट डुप्लीकेट को यस इसलिए करना पड़ रहा है कि जो भी जब आप इंपोर्ट करेंगे तो बार बार ही आप एक ही फाइल को इंपोर्ट ना कर लें, वो डुप्लीकेसी ना आ जाए। तो उसमें क्या होगा, जब भी आप इंपोर्ट करेंगे तो ये टैली आपको बताएगा कि आपका ये इनवॉइस नंबर ऑलरेडी इम्पोर्ट है। तो ये प्रिवेंट डुप्लीकेट वाला ऑप्शन इसलिए हमें यस करना पड़ रहा है अपनी सेफ्टी के लिए, अपने सहूलियत के लिए। तो ये मैं कर देता हूँ सेव। तो यहाँ पे जो इनवॉइस नंबर है, ये इनवॉइस नंबर आपका आएगा टैली में इस इनवॉइस नंबर की जगह पे, तो ये ऑटोमेटिकली आपके एक्सेल शीट से आ जाएगा जब आप इसको इंपोर्ट करेंगे। जो दूसरा कॉलम है वो है आपका डेट, इनवॉइस डेट का। तो जो भी आप यहाँ पे डेट डालेंगे वही डेट आपकी जो आपका सेल्स इनवॉइस का डेट रहेगा वो आपका यहाँ पे आ जाएगा, उसी उसी डेट में आपका इनवॉइस इम्पोर्ट होगा। थर्ड आता है आपका ऑर्डर नंबर। अगर आपका कोई ऑर्डर नंबर है जो आपका सेल्स इनवॉइस है उसमें आप ऑर्डर नंबर यूज़ करना चाहते हैं तो जो आपका ऑर्डर नंबर आएगा वो आपका यहाँ पे इस फील्ड में आपका ऑर्डर नंबर आएगा, जो भी आपका ऑर्डर नंबर रहेगा, और यहाँ पे ऑर्डर नंबर की डेट आएगी जो कि आपका इस वाले फील्ड से आपका पिक करेगा कि जो भी आपका ऑर्डर का नंबर है और जो आपका ऑर्डर का डेट है। उसके बाद आ जाता है आपका पार्टी नेम। तो पार्टी नेम जो भी आपका पार्टी है उसको आप क्रिएट कर दीजिए और सारी डिटेल्स एक बारी उसमें फिलअप कर दीजिए। भी आपकी पार्टीज हैं जिनको आप, जिनके इनवाइजेस, जिनके नाम से आप इनवाइजेस इंपोर्ट कर रहे हैं तो वो आपके टैली में ऑलरेडी बने होने चाहिए। तो स्टॉक आइटम टैली में आपका पहले ही बना हुआ होना चाहिए ताकि आपको इंपोर्ट करने में आसानी रहे। ये ऑटोमेटिकली क्रिएट नहीं करेगा, तो आपके टैली में पहले से ही क्रिएटेड होना चाहिए, तभी जाके ये इंपोर्ट करेगा। ठीक है, तो उसके बाद जो है क्वांटिटी है, क्वांटिटी के बाद आपका रेट है और ये आपका अमाउंट है। तो अमाउंट पे आप अपना फार्मूला भी सेट कर सकते हैं कैलकुलेशन के लिए, जो भी आपका रेट इनटू आपकी क्वांटिटी और आपका अमाउंट आ जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद अब आपका आ जाएगा फ्रेट चार्जेज या फ्रेट फ्रेट एंड कार्टेज। तो यहाँ पे आपने ध्यान रखना है जो भी आपके ये कॉलम का नेम है, जैसे यहाँ पे फ्रेट एंड कार्टेज के नाम से है तो एज it is आपने यही आपने जो लेजर है, लेजर अपने टैली में क्रिएट करके रखना है, नहीं तो एरर आएगा आपका अगर प्रॉपरली नहीं बना होगा। ठीक है, तो उसके बाद आपका आईजीएसटी का आपका लेजर है, ये आपके टैली में क्रिएट होना चाहिए, सीजीएसटी का लेजर क्रिएट होना चाहिए और एसजीएसटी का लेजर आपका क्रिएट होना चाहिए टैली में। और उसके बाद जो आपका सेल्स लेजर रहेगा, जिसमें भी आपने सेल्स लेजर में इसको फैच करवाना है, तो वो भी आपके टैली में इम्पोर्ट, वो भी आपके टैली में क्रिएट हुआ होना चाहिए। तो यहाँ पे आप ध्यान दीजिए कि कौन-कौन से आपके कॉलम, कौन-कौन सी डिटेल्स आपके टैली में ऑलरेडी होनी चाहिए। तो मैं इसको रेड कलर में कर देता हूँ। तो ये देखिए मैंने इसको रेड कर दिया है। तो ये कॉलम पार्टी नेम, आपके आइटम स्टॉक आइटम्स के नेम एंड आपका फ्रेट एंड कार्टेज का लेजर, आईजीएसटी का लेजर, सीजीएसटी का लेजर, एसजीएसटी का लेजर और सेल्स लेजर आपका ऑलरेडी बना होना चाहिए। तो जो सेल्स लेजर है, जो भी आप यहाँ पे यहाँ पे रखेंगे, जो भी सेल्स लेजर का नाम यहाँ पे रखेंगे वो आपका टैली में बना होना चाहिए, आइटम बना होना चाहिए। जो भी आपके इस कॉलम में आइटम्स आ रही हैं, पार्टी के नाम जो भी आपके इस कॉलम में पार्टी के नेम आ रहे हैं वो आपके बने होने बने हुए होने चाहिए टैली में। तो अब करते हैं हम इसको इंपोर्ट। तो इसके लिए हमें करने, इसको मैं क्लोज कर देता हूँ और इसकी कॉन्फ़िगरेशन करता हूँ। तो उसके लिए आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने इसकी जो excel सीट है उसको कॉन्फ़िगर करना है टैली में। तो उसको आप कैसे करेंगे, जहाँ पे भी आपकी फ़ाइल है तो उस फाइल को, उस फाइल के डायरेक्टरी को आपने यहाँ पे कॉपी कर देना है। तो ध्यान रखना यहाँ पे आपने excel सीट की फ़ाइल का पूरा नेम नहीं लेना है, सिर्फ आपने ऊपर की डायरेक्टरी लेनी है, जिस फोल्डर तक का, उस फोल्डर तक का आपने यहाँ पे डायरेक्टरी लेनी है जहाँ पे ये excel सीट आपने रखी हुई है। तो ये मैं पूरा कॉपी कर लेता हूँ और कॉपी करने के बाद अब चलते हैं टैली में और यहाँ पे आपने जाना है इंपोर्ट ऑफ डाटा में। इंपोर्ट ऑफ डाटा के बाद आपने जाना है सेल्स इंपोर्ट में और यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन आता है सेटअप का। तो पहले आपने सेटअप करना है। तो सेटअप में आपसे पूछ रहा है सेल्स इंपोर्ट फाइल लोकेशन। तो लोकेशन मैंने कॉपी कर दी और यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ और इसको सेव कर देता हूँ। तो अब हमें करना है excel सीट को इंपोर्ट। तो इंपोर्ट के लिए हमें जाना है इंपोर्ट ऑफ डाटा में, उसके बाद हमने जाना है सेल्स इंपोर्ट में। तो अब हमें जाना है इंपोर्ट ऑफ डाटा में। तो जैसे ही आप तो जैसे ही आप जाएंगे इंपोर्ट पे, तो इंपोर्ट पे यहाँ पे देखिए जो भी आपने वहाँ पे डायरेक्टरी सेट की थी तो उसके अंदर जो भी जितने भी आपकी फाइल्स रहेंगी excel फाइल वो आपकी यहाँ पे आ जाएंगी। तो उसके बाद आपने फाइल चूज़ करनी है। चूज़ करने के बाद यहाँ पे वाउचर टाइप आपने चूज़ करना है कि कौन से वाउचर टाइप में आपने इसको इंपोर्ट करना है। तो जैसे मैंने अलग भी बनाया था आपको दिखाने के लिए कि आपने उसको मैनुअली और प्रिवेंट डुप्लीकेट को यस रखना है। तो मैं इसको इंपोर्ट कर देता हूँ सेल में। तो जैसे मैं यहाँ पे एंटर करूँगा, एंटर करते ही ये पूछेगा मुझसे कि do you want to import, तो ये देखिए पूछ रहा है। तो अगर आपका इसमें आपको तो यहाँ पे आपको बता देगा ये जो ऑप्शन आ रहा है do you want to check ledgers, अगर उसको अगर यहाँ पे कुछ ऐसा लगेगा कि यहाँ पे जो लेजर आपने जो excel शीट में कुछ ऐसे लेजर हैं जो आपके टैली में बने हुए नहीं हैं ऑलरेडी, तो यहाँ पे आपको लिस्ट दे देगा कि ये लेजर बने नहीं हैं, तो वो पहले आप क्रिएट कर दीजिएगा। उसके बाद आप यहाँ से दोबारा जब आप स्केप करेंगे यहाँ पे तो दोबारा आपसे पूछेगा do you want to import, तो जैसे आप करेंगे यस, तो यस करने के बाद ये पूछेगा कितनी ट्रांजेक्शन है, उसके बाद ये इंपोर्ट कर देगा, पूरा प्रोसेस हो जाएगा। और यहाँ पे कैलकुलेटर में आपको बता देगा कौन-कौन से इनवॉइस नंबर आपके इंपोर्ट हो चुके हैं। तो अब देखते हैं इनवॉइस आपके इंपोर्ट हुए हैं कि नहीं हुए। तो मैं जाता हूँ यहाँ पे डिस्प्ले डे बुक में, तो ये देखिए जो तीनों इनवॉइस थे तीनों इनवॉइस हमारे इंपोर्ट हो गए। तो पहले में देखिए, पहले में ये चीज़ आपकी आ गई है ऑलरेडी। तो यहाँ पे देखिए जो जीएसटी की कैलकुलेशन है ना, अगर आपने लेजर वगैरह प्रॉपर्ली बनाए हैं, लेकिन जो आपने excel में जो आपने जीएसटी सेट किया है excel फाइल में, वही यहाँ पे पिक करेगा। और इसमें मैं आपको बता दूं कि जो आपकी जीएसटी की रिटर्न है वो आपकी एक्यूरेट बनेगी। अगर आपने अपनी मास्टर की कॉन्फ़िगरेशन प्रॉपरली कर रखी है तो जीएसटी की रिटर्न भी आपकी प्रॉपरली बनेगी, वो भी मैं अभी आपको दिखाऊँगा। तो ये मेरा फर्स्ट वाला इनवॉइस था, वो मेरा यहाँ पर इम्पोर्ट हो गया, इनवॉइस नंबर आ गया, पार्टी का नेम आ गया, और यहाँ पर देखिए आपका ऑर्डर नंबर, ऑर्डर डेट भी आ गया। उसके बाद आप आगे चलते हैं, ये आपका सेल्स लेजर था जो आपने सेलेक्ट किया था, ये आपका आइटम आ गया, फ्रेट आ गया, जीएसटी, एसजीएसटी, सीजीएसटी आपका आ गया। अब देखिए दूसरा देखते हैं, दूसरे में भी हमारा एक आइटम था तो वो भी हमारा यहाँ पे आ चुका है। अब थर्ड वाले में देखिए जहाँ पे हमारे तीन आइटम थे, तो ये देखिए इसमें तीनों आइटम को यहाँ पे इंपोर्ट कर दिया है, जो कि मल्टीपल स्टॉक आइटम आप इंपोर्ट कर सकते हैं। इसमें आईजीएसटी आपका आ गया। अब देखिए ये इंपोर्ट हो गया। अगर आपको कुछ एरर आता है तो आपको कैलकुलेटर में इसका एरर दे देगा। अब देखिए अगर मैं इसी फाइल को दोबारा मैं इंपोर्ट करता हूं, क्योंकि ये इनवॉइस नंबर मैंने ऑलरेडी इंपोर्ट कर दिए हैं, तो मैं इसको दोबारा इंपोर्ट करता हूं कि इस तरह की गलतियां कभी-कभी हो जाती हैं, आपसे भी हो सकती हैं। तो ये देखिए आपको एरर दे देगा यहाँ पे कि तीन इनवॉइस उस excel सीट में है। तो ये देखिए यहाँ पे ऑलरेडी आपको एरर दे दिया कि ये जो इनवॉइस नंबर है ये ऑलरेडी आपके टैली में एग्जिस्ट करता है। तो या तो आप इनवॉइस नंबर चेंज करिए excel सीट में, या फिर आप चेक करिए कि ये इनवॉइस ऑलरेडी इंपोर्ट हो रखा है। तो ये तो हो गया आपका इंपोर्ट का प्रोसेस। तो अब दिखाता हूँ मैं आपको जीएसटी के रिटर्न। तो आपने जाना है डिस्प्ले और यहाँ पे स्टैचुरी रिपोर्ट जीएसटी और यहाँ पे आपका जीएसटीआर वन वन। तो यहाँ पे देखिए आपके तीनों वाउचर जो हैं वो आपके इंपोर्ट हो चुके हैं, बी टू सी में आपके आ रहे हैं और इजीली आपकी रिटर्न भी तैयार हो चुकी है। तो इस तरह से दोस्तों आप इंपोर्ट कर सकते हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो अब बात करते हैं कि आपको ये कैसे मिलेगी, ये टीसीपी फाइल और excel फाइल कैसे आपको रिसीव होगी। दोस्तों अगर आपको ये फाइल चाहिए फ्री में, कोई भी इसका कॉस्ट नहीं है, आपको फ्री में मिलेगा। तो उसके लिए आपने क्या करना है, हमें मेल ड्रॉप करना है। ईमेल आईडी अभी आपको स्क्रीन में दिख रही है और आपको डिस्क्रिप्शन में सबसे लास्ट में आपको ईमेल आईडी दिख रही है।
वहाँ से भी आप ले सकते हैं। तो इस पर आपने करना है मेल, साथ में आपने मेंशन करना है अपना टैली का सीरियल नंबर, जहाँ पे भी जिस टैली में भी आप इसको इंपोर्ट करना चाहते हैं तो उसमें तो जैसे ही आप मेल करेंगे तो उसमें 24 टू 48 आवर्स में आपके पास टीसीपी आ जाएगी, जो कि आपके टैली में काम करेगी प्रॉपरली इसी तरह से। तो वो जो ये एक्सेल शीट है और ये टीसीपी फाइल है वो आपको मेल पे मिल जाएगी। बस आपने उसको डाउनलोड करके और अपने टैली के साथ इस तरह से कॉन्फ़िगर करना है। I hope दोस्तों कि जो ये टूल है आपका बहुत काम का होगा। अगर आपके मल्टीपल इनवाइजेस बनते हैं और आप इसको इंपोर्ट करना चाहते हैं तो आप हमें मेल करें। अगर आपको ये रिक्वायर्ड है तो डेफिनेटली आपको ये मिलेगा, आपके मेल पे रिवर्ट आएगा twenty four to forty eight hours में और आप ये टीसीपी रिसीव कर पाएंगे। तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, साथ में हमारी वीडियोज़ भी देखते रहिए। जय हिंद, जय भारत।